चलिए आगे देखते हैं स्थिर वैद्युत क्षेत्र एवं बल रेखाएं क्या होती हैं। पहले विद्युत क्षेत्र के बारे में बात करते हैं। कोई भी आवेश है और उस आवेश के आसपास जो है वो क्या होता है भाई, आवेश के होने से हम लोगों को पता चला कि आवेश के होने के कारण एक विशेष पावर आ जाता है किसी पदार्थ के ऊपर कि वह दूसरे आवेशित पदार्थ के ऊपर बल लगा सके। हम लोगों ने यहाँ पर एक दूसरा आवेश लेके आया, इसका नाम रख देते हैं क्यू नॉट। अब ये दूसरा आवेश जो है जैसे ही यहाँ पहुंचेगा तो यहाँ पर उसे बल का अनुभव होगा जो कि उस आवेश के कारण हो रहा है। यहाँ पर एक व्याख्या निकल के आई कि ये बल अनुभव कराने के लिए इस आवेश ने अपने आसपास एक विद्युत क्षेत्र बनाकर रखा हुआ है। ये विद्युत क्षेत्र वह स्थान है जहां पर घुसते ही किसी अन्य आवेश को स्रोत आवेश की उपस्थिति का पता लग जाता है या स्रोत आवेश की उपस्थिति के कारण बल का अनुभव होता है। ठीक है, विद्युत क्षेत्र किसी आवेश के आसपास का वह क्षेत्र है जिस पर कोई बाह्य आवेश लाने पर उसे बल का अनुभव होता है स्रोत आवेश के कारण। अब इसके लिए जो है हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो है मान निकालते हैं। ई का मान होता है विद्युत बल प्रति एकांक आवेश। ये विद्युत बल प्रति एकांक आवेश मतलब F बटा Q, ठीक है। और इस तरीके से हम देखेंगे तो विद्युत मतलब बल का मान क्या था, बल का मान था F बराबर one by four pi epsilon naught और यहाँ पर था Q1 Q2 divided by divided by R square. हम लोगों ने D को R कर दिया है, उसका कारण मैं आपको बता दूंगा। अब बटा Q करना है तो मान लेते हैं कि ये Q2 है, तो हम लोगों ने यहाँ पर बटा Q2 कर दिया तो हमारे पास में E का सूत्र हो जाएगा one by four pi epsilon naught और यहाँ हो जाएगा Q बटा R का वर्ग, यानी कि Q1 बटा R का वर्ग। ये जो है विद्युत क्षेत्र के बारे में हमारी जानकारी हो गई। अब हम देखेंगे कि हम कोई भी एकांक जो है टेस्ट मतलब प्रेक्षण आवेश लेके आएंगे Q नॉट और उसे जहां जहां पर रखेंगे वहां वहां पर लगने वाले बल के हिसाब से हमें उस स्थान पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में पता चल जाएगा। अब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में तो हमको पता चल गया, अब हमको पता करना है कि ये विद्युत बल रेखाएं क्या होती हैं। देखिए हम क्या देख रहे हैं कि हम लोगों ने अगर हम लोगों ने अगर एक धनात्मक आवेश लेकर रखा है तो इस धनात्मक आवेश के पास में यदि मैं एक धनात्मक प्रेक्षण आवेश क्यू नॉट रखूंगा तो ये प्रतिकर्षण के बल का अनुभव करेगा और ये दूर जाएगा। तो और उसी तरीके से एक ऋणात्मक आवेश लेने पर धनात्मक प्रेक्षण आवेश लेने पर जो है वो आकर्षण का अनुभव करेगा और उसके पास आएगा। इस तरीके से हम लोगों ने क्या सोचा कि हम क्यों ना एक काल्पनिक रेखा बनाएं जिससे जो है हमको ये पता चल जाए कि जब भी हम एक प्रेक्षण आवेश को यहाँ पर रख कर छोड़ देंगे तो इसके प्रतिकर्षण और इसके आकर्षण के कारण किस रास्ते से होकर वह आवेश चलेगा। तो विद्युत बल रेखाएं वह काल्पनिक रेखा है जिस पर छोड़ देने पर एक प्रेक्षण आवेश किसी स्रोत आवेश के आसपास गति करेगा। ठीक है, अब ये इसको विद्युत बल रेखा कहते हैं और इस विद्युत बल रेखा की जो है बहुत सारी खासियतें होती हैं, बहुत सारे गुणधर्म होते हैं, हम उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले देखिए कि जब भी जो है आपको किसी आवेश से तीर निकलता हुआ बाहर दिखाई देगा तो आप समझ जाएंगे कि ये धनात्मक आवेश है, और जब भी किसी आवेश में तीर आपको अंदर आता हुआ दिखाई देगा तो आप समझ जाएंगे ये ऋणात्मक आवेश है। और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हर बार हम लोगों ने अपने प्रेक्षण आवेश को धनात्मक और इकाई परिमाण का लिया हुआ है। अब देखिए इनके गुण। सबसे पहले दिशा की बात करेंगे। किसी भी विद्युत बल रेखा के किसी भी बिंदु पर यदि हम एक स्पर्श रेखा बनाते हैं तो स्पर्श रेखा की जो दिशा होती है वो उस बिंदु पर प्रेक्षण आवेश के चलने की दिशा को प्रदर्शित करती है या प्रेक्षण आवेश पर लगने वाले बल की दिशा को प्रदर्शित करती है। ठीक है, उसके बाद में जो है दिशा के बारे में ये जो है हमारा दूसरा पॉइंट हो गया। पहला पॉइंट है कि दिशा क्या होती है। दिशा जो है किसी भी बल रेखा की दिशा धनात्मक आवेश से बाहर निकलती हुई और ऋणात्मक आवेश में घुसती हुई दिखाई देती है। प्रतिच्छेद, हम बात करते हैं कि दो बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काट सकती, क्योंकि जिस बिंदु पर बल रेखाएं एक दूसरे को काटेंगी वहां पर अगर हम स्पर्श रेखा बनाते हैं तो हमें दो अलग-अलग विद्युत क्षेत्र की दिशाएं नजर आती हैं, जो कि संभव नहीं है। ये प्रश्न आपसे एक अंक के लिए पूछा जा सकता है। आगे देखेंगे घनत्व, तो हम ये जानते हैं कि भाई यहाँ पास में जो है विद्युत रेखाएं प्रति एकांक क्षेत्रफल में कम है, ज्यादा है। जैसे जैसे हम दूर जाते जाएंगे प्रति एकांक विद्युत बल रेखाएं जो है प्रति एकांक क्षेत्रफल में बल रेखाओं की संख्या कम होती जाएगी। तो जिस जगह पर विद्युत बल रेखाओं का घनत्व अधिक होता है वहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी अधिक होती है, या जिस जगह पर विद्युत क्षेत्र का घनत्व, विद्युत बल रेखाओं का घनत्व कम होता है वहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी कम होती है। आगे देखेंगे अनुदैर्ध्य सिकुड़न। हम लोगों ने ये जानने का प्रयास किया कि <clears throat> धनात्मक आवेश ऋणात्मक आवेश को अपनी ओर आकर्षित कैसे करती है। तो हम लोगों ने एक थ्योरी लगाई कि जिस तरीके से आप एक स्प्रिंग ले लो और स्प्रिंग में जो है एक तरफ जो है आप एक बॉल लटका दो और उसे खींचो तो स्प्रिंग अपने आप को सिकोड़ कर दोबारा अपनी पुनः स्थिति में पहुंचने का प्रयास करती हैं। उसी प्रकार से अब हम मान लेते हैं कि ये जो विद्युत बल रेखाएं हैं जो धनात्मक आवेश से निकल के ऋणात्मक आवेश तक जा रही हैं, ये बल रेखाएं असल में अपनी लंबाई को कम करने का प्रयास करती हैं और इसी प्रयास में ये दोनों के बीच में आकर्षण का बल हमें दिखाई देता है। अगली, अगला जो है गुण क्या है, पार्श्व दबाव। पार्श्व दबाव का मतलब ये है कि किसी भी धनात्मक आवेश से जब भी विद्युत बल रेखाएं निकल रही होती हैं और ये जो है किसी दूसरी विद्युत बल रेखा के पास में आती है, ठीक है, तो इन विद्युत बल रेखाओं के आपस में चौड़ाई से जो है एक दूसरे के ऊपर जो है प्रतिकर्षण का बल लगता है या दबाव लगता है। इसलिए ये विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे से दूर जाने का प्रयास करती हैं, लंबाई में सिकुड़ने का प्रयास करती हैं, लेकिन एक दूसरे से दूर जाने का प्रयास करती हैं और इसीलिए दो समान आवेशों के बीच में प्रतिकर्षण का बल लगता है। आगे देखेंगे हम, ये एक और गुण है, वो है चालक से मिलना। जब भी विद्युत बल रेखाएं किसी चालक से मिलती हैं तो वो हमेशा उसके अंदर उससे नब्बे अंश का कोण बनाती हैं। अब इसका क्या मतलब हुआ भाई, ये हमारा एक चालक है, मान लेते हैं कॉपर है या एल्यूमिनियम है। जब भी विद्युत बल रेखा जो है इसको जो इससे मिलेंगी तो हमेशा यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बनेगा। अब मैंने मान लिया कि ये नब्बे अंश का कोण बनाने के बजाय थीटा अंश का कोण बनाती है, तो ऐसी स्थिति में इस चालक पर लगने वाला जो बल है उसके भी दो हम कंपोनेंट यानी कि अवयव निकाल सकते हैं। एक कंपोनेंट सीधा सीधा लगेगा जो कि आवेश को अंदर ढकेलने का प्रयास करेगा, ये तो ठीक है, लेकिन दूसरा बल जो है वो आ, सतह पर लगेगा और इसके कारण जो है यहाँ पर चालक में आवेश का प्रवाह होने लग जाएगा जो विद्युत धारा को प्रदर्शित करता है। लेकिन हम लोगों ने ये प्रयोग करके देखा है कि विद्युत क्षेत्र में उपस्थित चालक में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है। इसका मतलब ये है कि इसे नब्बे अंश के कोण में ही मिलना पड़ेगा। अगली बात क्या है, चालक के अंदर का क्षेत्र। तो चालक के अंदर के क्षेत्र के बारे में हम जो है इस तरीके से बात कर सकते हैं कि हम लोगों ने क्या देखा है, हम लोगों ने प्रेरण देखा है। अब आप देखिए कि ये विद्युत क्षेत्र की बल रेखाएं हैं और ये बल रेखाएं जो है किसी चालक से इस प्रकार से मिली। अब यहाँ पर क्या होगा कि जो भी जो है धनात्मक आवेश होगा वो विद्युत बल रेखाओं की दिशा में आगे बढ़ने लगेगा और जो भी ऋणात्मक आवेश होगा वो विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में चलने का प्रयास करेगा। तो यहाँ पर आपको सारे के सारे ऋणात्मक आवेश नजर आएंगे और इस जगह पे सारे के सारे धनात्मक आवेश नजर आएंगे। इन धनात्मक आवेशों और ऋणात्मक आवेशों के कारण आ, अंदर भी एक विद्युत क्षेत्र बन जाएगा और ये विद्युत क्षेत्र जो है परिमाण में बिल्कुल बराबर होगा लेकिन दिशा में विपरीत होगा। अब ये दोनों विद्युत क्षेत्र जब एक दूसरे से मिलेंगे तो यहाँ पर इनका परिमाण शून्य हो जाएगा और इसके अंदर कोई विद्युत क्षेत्र आपको नजर नहीं आएगा। और फिर यहाँ पर इसके बाहर जो है विद्युत बल रेखाएं आपको दोबारा दिखाई देंगी। इसका मतलब है कि विद्युत बल रेखाएं किसी भी चालक की सतह को कभी नहीं भेदती हैं या किसी चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान शून्य होता है। तो मिलेंगे हम अपने अगले वीडियो में, जहां हम डिस्कस कर रहे होंगे सारी वो चीजें जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जुड़े रहें एग्जाम सीरीज मिशन 2023। और अगर आप हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो जैसे मैंने कहा माइंड मैप, जैसे मैंने कहा शॉर्ट नोट्स, और जैसे मैंने कहा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और वन टू वन मेंटरशिप, ये सारी चीजें आपको यहां पर मिलेंगी। तो देर किस बात की, जल्दी से जाएं इस लिंक पर और हमारा ये एप्लीकेशन डाउनलोड करें। मिलेंगे अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।